Hello friends, welcome to the channel Reena's kitchen Hindi. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ खीर की रेसिपी, chawal ki kheer की रेसिपी जो बच्चों क्या बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो सावन का सीज़न चल रहा है तो खीर तो बनती है, तो स्वीट डिश है, बहुत ही लाजवाब बनती, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनती है, तो सभी को पसंद आती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये बनती है बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी। तो खीर बनाने के लिए लेना है मोटा पतीला, तो बड़ा बर्तन लेना है जिसका कि पेंदा मोटा हो, ऐसा बर्तन लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध ऐड कर दिया। चावल लिए खीर के चावल, इस तरह से जो छोटे चावल होते हैं ना, उनकी खीर बनती है बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी खीर बनती है और बहुत ही गाढ़ी खीर बनती है। तो दूध यहाँ पर इसको उबाल आने तक इसको एक बार ज़रूर चला लेना है ताकि नीचे जो खीर में दूध होता है वो नीचे लगे नहीं। तो एक बार आप ज़रूर चला लें दूध को, नहीं तो पूरे दूध में जले हुए दूध की खुशबू हो जाती है। तो एक बार ज़रूर चला लें और इसके उबाल आने तक इसको लगातार चलाना है। तो यहाँ पर देखिए उबाल आ चुका है। तो उबाल आने के साथ ही यहाँ पर मैंने लिए हैं 50 ग्राम चावल, जिसको कि मैंने आधे घंटे पहले भिगो लिया है इन चावलों को। तो चावलों को धोकर इसमें ऐड कर दिया है। धोने के बाद ही देखिए यहाँ पे इसको एक बार चला लेंगे ताकि जो चावल है वो भी नीचे ना लगे। तो इस तरह से एक से दो मिनट तक इसको चलाते रहना है। तो खीर तो बहुत ही, जितनी ज़्यादा दूध की क्वांटिटी गाढ़ी होती है उतनी ज़्यादा टेस्टी खीर बनती है। तो यहाँ पे देखिए दूध बिल्कुल गाढ़ी हो चुका है और इस पर जो मलाई की परत होती है ना, उससे खीर बनती है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा परत आती है। जितनी परत आती है दूध में उतनी ज़्यादा गाढ़ी खीर बनती है, बिल्कुल रबड़ी जैसी खीर बनती है और बहुत ही खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर इसको देखिए एक बार फिर से चला लेंगे और क्वांटिटी देखिए अभी और गाढ़ी होगी ये खीर। तो यहाँ पर देखिए लगातार पाँच से दस मिनट तक इसको और उबाल आने देना है यहाँ पर। तो वाइट खीर है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आप कोई ड्राई फ्रूट नहीं खाते तो इस तरह से आप इसी स्टेज तक इसको बनाकर शक्कर डालकर खा सकते हैं। तो लेकिन ड्राई फ्रूट के बिना तो खीर बहुत ही ज़्यादा अधूरी लगती है। तो यहाँ पर मैं ऐड करने जा रही हूँ, देखिए उबाल आ चुका है तो कोकोनट पाउडर ऐड करने जा रही हूँ करीबन आधा बोल। तो यहाँ पर इसको मिला लेंगे। मिलाने के साथ ही देखिए इस कोकोनट पाउडर से खीर भी गाढ़ी हो गई है, इसमें मलाई की परत जम गई है। तो मैं यहाँ पे देखिए ड्राई फ्रूट क्या क्या लेने जा रही हूँ वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे बादाम लिए मैंने, बिल्कुल लंबी लंबी कटिंग की, खीर में बहुत अच्छी लगती है लंबी लंबी कटिंग। इसी के साथ यहाँ पे काजू लिए, उसकी भी लंबी लंबी कटिंग कर दी है।
अब यहाँ पे किशमिश है वो सबसे आखिरी में डालना है, क्योंकि जो मेरी मदर इन लॉ बोलती हैं कि जब भी आप किशमिश डालें खीर को बिल्कुल ठंडा करके डालें तो खीर कभी भी फटेगी नहीं। ये मैंने चीज़ अपनी मदर इन लॉ से ही सीखी है। तो यहाँ पे देखिए सारे ड्राई फ्रूट को मिला लेंगे, एक से दो मिनट तक इसको चलाते रहना। तो देखिए साइड में जो किनौर है वहाँ पर देखिए दूध की स्टेज है वो जम चुकी है और देखिए यहाँ पर ड्राई फ्रूट डालते खीर का कलर भी चेंज हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे उबाल आ चुका है, तो इलायची पाउडर ऐड करने जा रही हूँ एक चम्मच। तो एक बार मिला लेंगे। मिलाने के साथ ही यहाँ पर देखिए खीर को बिल्कुल ठंडा कर देना है। ठंडा करने के बाद यहाँ पर मैं ऐड करने जा रही हूँ किशमिश। तो किशमिश अगर आपको पसंद नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन किशमिश के बिना खीर भी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पर देखिए किशमिश को ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद इसको एक बार मिला लेंगे और सबसे आखिरी में डालेंगे हम यहाँ पे शक्कर। शक्कर ऐड करने जा रही हूँ यहाँ पे आधा कप। मीठा आप जितना खाते हैं उतनी शक्कर की क्वांटिटी, शुगर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ आखिरी स्टेज तक खीर की रेसिपी बनी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और बहुत ही ज़्यादा देखिए देखने में कितनी ही सुंदर लग रही है। तो इसकी अब मैं करूँगी सर्विंग, सर्विंग बॉल में। तो देखिए ये खीर की रेसिपी मैंने बनाई है अपनी बेटी हारिका के लिए, चार साल की बेटी है, उसको मीठा बहुत पसंद है। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना।